पहले पैनल में आंखों में मस्कारा लग रहा था, दूसरे में बाल संवर रहे थे, तीसरे में लिपस्टिक लग रही थी और फिर चौथे पैनल में ये था। तो ये था basic structure four panel horror comic का। ये एक web comic है जिसमें ऐसे ढेर सारी चार पैनल की स्टोरी है, जिसके एंड में एक प्यारा सा ट्विस्ट होता है। बाथरूम में एक होल के ऊपर डोंट लुक लिखा हुआ है। लड़के ने देखा, खून खच्चर हो गया, फिर लास्ट में ट्विस्ट। ये पूरा स्ट्रक्चर इसका इतना एडिक्टिंग होता है कि तुम एक बार पढ़ोगे और लगातार सारी पढ़ते जाओगे। और बेस्ट बात है कि तुम्हें कोई टाइम नहीं लग रहा। ये चार Panels को तुम्हें पढ़ना भी नहीं है, मोस्टली स्टोरी विजुअल से कन्वे हो जा रही है। ये राइटर फोर शेडोइंग और ट्विस्ट इतना क्लेवर रखता है कि स्ट्रक्चर जानने के बाद भी तुम वेट करोगे कि आखिर में क्या होगा। और कभी-कभी ट्विस्ट काफ़ी लेयर्ड भी होते हैं, जैसे बाथरूम वाला ही सीन ले लो, उसमें तुमने देखा कि इस होल में देखोगे तो ये मॉन्स्टर तुम्हारी आंखें नोच के खा जाएगा, लेकिन इस मॉन्स्टर का डिज़ाइन ऐसा किया गया है कि इसके बदन में ढेर सारी आंखें हैं। इसका मतलब इसने न जाने कितनों को ऐसे बुद्धू बना के उनकी आंखें निकाली होंगी। इसका नाम 4 panel horror comic ज़रूर है, पर राइटर का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ही बढ़िया है, जो कि अगर तुम इसके आर्ट स्टाइल को देखोगे तो horror के साथ कॉमेडी इसमें काफ़ी बढ़िया बैठेगी। और वो चीज़ अंडर द बेड वाले चैप्टर में काफ़ी सही से दिखता है। इसमें ये लड़का अपना हाथ लटकाए बेड में सो रहा होता है और बेड के नीचे से एक हाथ निकल के उसके हाथ को पकड़ लेता है। अब तुम लोग चौथा पैनल देखने को तैयार हो? ये देखो। <laughs> भाई इतनी ज़्यादा क्लेवर कॉमेडी थी ये, मतलब वो पलंग के नीचे मॉन्स्टर वाले क्लीशे ट्रोप का ऐसे एब्जर्डिटी में कोई बदल सकता है। So good. इसकी आर्ट स्टाइल काफ़ी ज़रूरी है इस टाइप के एब्जर्डिटी को दिखाने के लिए, और अपनी आर्ट स्टाइल के कारण ये और काफ़ी क्लेवर चीज़ें कर लेता है। जैसे ये चैप्टर टेडी ले लो, इसमें एक लड़का बियर का सॉफ्ट टॉय लेके बैठा रहता है, फिर शेडो में दिखता है कि इसकी मम्मी आ गई है। थर्ड में फिर ट्विस्ट होता है कि लड़के की जगह भालू मूव कर रहा है, और चौथे पैनल में एक और बड़ा ट्विस्ट होता है कि भालू यहाँ लिविंग थिंग था और लड़का एक टॉय था। तो यहाँ ये ट्विस्ट इसलिए पॉसिबल था क्योंकि इसकी आर्ट स्टाइल ऐसी कार्टूनी है, वरना यहाँ असली इंसान बैठा रहता तो हम लोगों के दिमाग से नहीं खेल पाता इस चीज़ में। ऐसे ही आर्टिस्ट यही चार पैनल के स्ट्रक्चर में इतनी क्लेवर क्लेवर टेक्निक यूज़ करता है कि तुम लोग उसे पढ़ के एहसास कर पाओगे। तो यहाँ तक कि मुझे इस comic को सरफेस लेवल में जितना बेचना था बेच दिया। अब मैं उसमें घुसने जा रहा कि आखिर क्यों इसने मुझे ग्रैब किया। इस comic का असली मज़ा, तुम माइंडलेसली चैप्टर्स पढ़ते पढ़ते ये फिगर आउट करोगे कि कुछ कुछ सीन्स में कैरेक्टर्स रिपीट कर रहे हैं, लेकिन अब ये कार्टूनी स्टाइल में web comic है तो उसमें तुम ज़्यादा नहीं सोचोगे। सेम वैसे ही कि मॉर्टल कॉम्बैट में फैटेलिटी मारने के बाद दोबारा तुम उस कैरेक्टर से खेल ही सकते हो, तो उतना एब्जर्डिज्म को तुम माफ़ कर दोगे। लेकिन ये स्टोरी इसी चीज़ को सबवर्ट कर देती है। कैरेक्टर सच में रिपीट हो रहे होते हैं यहाँ। यहाँ तक कि कुछ चैप्टर्स बाद एक को फील होने लगता है कि कुछ गड़बड़ है, उसे याद रहता है कि वो बार बार मर रहा है और जिंदा हो रहा है। फिर कुछ सीन्स भी रिपीट होने लगेंगे, जैसे वही कैरेक्टर दोबारा उसी डोंट लुक वाले बाथरूम में आ जाता है और उसे याद रहता है कि वो पहले भी यहाँ आ चुका है, और इस बार वो होल में नहीं देखता है बल्कि अपने सेलफोन से उसकी फोटो क्लिक कर लेता है। लेकिन फोर्थ पैनल में वो दोबारा नए ट्विस्ट से मर जाता है। तो उसी इनिशियल ट्विस्ट में एक नया ट्विस्ट दे दिया और वो आंखों वाले मॉन्स्टर को और डेवलप कर दिया कि तुम उसकी पिक भी लोगे तो वो भी रियलिटी की तरह काम करेगी। और कुछ चैप्टर्स बाद वो कैरेक्टर दोबारा बाथरूम में आ जाता है और इस बार भी उसे सब चीज़ें याद रहती है पिछली बार की।
इस बार वो होल में नहीं देखता है और आग बंद करके बैठ जाता है और इस चैप्टर का फोर्थ पैनल इस कहानी में जितना भी हुआ है हर चीज़ बदल देता है। इस कहानी में एक एंटिटी है जो उस लड़के पे नज़र रख रहा होता है और इस एंटिटी को आर्टिस्ट ने पहले के चैप्टर में भी फोर शेडो किया हुआ था। उसने पहले भी काफ़ी बार दिखाया होता है कि जो कैरेक्टर इस कहानी में मर रहे होते हैं उनके भी ऊपर कुछ हायर बींग्स है और इसके बाद ऐसी भयानक वर्ल्ड बिल्डिंग हो गई है जो कुछ भी पहले वन शॉट लग रहा था वो सारी कहानी एक दूसरे से लूजली कनेक्ट हो गई और काफ़ी चीज़ें पहले चैप्टर में जो तुम यूं ही इग्नोर कर रहे थे वन शॉट सोच के, उनका धीमे धीमे मतलब बनने लगेगा। जैसे इस दुनिया के आसमान में दो चांद क्यों है, ये एंटिटी और ये मॉन्स्टर आखिर क्या है, कहानी में लोगों के मरने का क्या पर्पस है। एक तरीके से स्टोरी मेटा भी हो जाती है। एक समय बाद जाके कैरेक्टर्स इस वर्ल्ड से खुद को निकालने की कोशिश करेंगे और जब पहली बार कैरेक्टर्स अपने सीन से बाहर निकल के आउटसाइड वर्ल्ड में कदम रखेंगे तो वो सरियल इमेजरी देखोगे तो तुम्हारी आंखों से ओले निकलने लगेंगे। ये देखो भाई ने किस तरीके से डिस्टॉर्टेड कॉरिडोर ड्रॉ किया है, लाइक स्पेस का कोई सेंस नहीं बन रहा है, कहीं से भी फ्लोर फोल्ड हो जा रही है। और फिर ये इतने सारे डोर्स तुम्हारे वही है कि हर एक के अंदर वो सिनारियो है जिन्हें तुम पिछले चैप्टर्स में पढ़ते आ रहे हैं। तो सारे कैरेक्टर्स जिनको तुमने मरते हुए देखा था पिछले चैप्टर्स में, वो सब इन्हीं डोर के पीछे अपने सीन्स कंप्लीट कर रहे हैं। फिर इस comic का स्ट्राइकिंग कलर पैलेट इतना बढ़िया इसलिए बैठता है क्योंकि आर्टिस्ट जो चाहे वो ब्लैक शेडोज में ब्लेंड कर सकता है और जब कोई भी थर्ड कलर इंट्रोड्यूस होता है, जैसे खून के लिए रेड होता है, तो इतना प्यारा कॉन्ट्रास्ट आता है। मेरा फेवरेट पैनल इस पूरी comic का अभी तक की ये था। यहाँ कैरेक्टर लिफ्ट में बैठा, फिर तुम स्क्रॉल करो और फिर ये डिस्टॉर्टेड स्पेस दिखेंगे और नीचे जाके लिफ्ट खुल जाएगी। मतलब web comic के मीडियम को यूज़ करके एक ही पैनल में इनिशियल और फाइनल पॉइंट दिखा देना। और टाइम आगे कैसे बढ़ा? हमारे स्क्रॉल करने से। और इस जगह ये और बढ़िया इस तरीके से बैठती है क्योंकि इस कहानी के वर्ल्ड में ऑलरेडी समझ आ चुका है कि स्पेस वियर्ड तरीके से तो बेंड होता ही है, लेकिन इस पैनल में टाइम भी वियर्ड तरीके से बिहेव कर रहा है। इस पैनल को अगर मैं तुम्हें पूरा दिखाऊं तो ये कैरेक्टर एक ही समय में दो जगह मौजूद है, लेकिन इसे web comic की तरह पढ़ोगे तो टाइम आगे बढ़ता लग रहा होगा। तो ये कितना सही सा है कि चीज़ें नॉर्मली इसलिए नहीं बिहेव कर रही है क्योंकि वही एंटिटी कैरेक्टर के साथ खेल रहा है। ये पूरा उसका ही वर्ल्ड है जहाँ स्पेस टाइम का कोई भी सेंस नहीं है। तो एक बार तुम बस इस कहानी के आउटसाइड सरियल वर्ल्ड को देखो। वो जो इतने चैप्टर से तुम कार्टूनी आर्ट देखते आ रहे थे, बाद के चैप्टर में वो आर्ट पूरी बॉन्कर्स हो जाती है। तो ये आर्टिस्ट सिर्फ चार Panels तक ही अपने ट्विस्ट को सीमित नहीं रखा है, अब ये अपने आर्ट स्टाइल में भी ट्विस्ट दे दे रहा है। उन छोटी छोटी स्टोरीज में तो अपने ट्विस्ट थे ही, लेकिन अब एक बिगर नैरेटिव चल रहा है जो कि खुद ढेर सारे ट्विस्ट से भरा हुआ है। तो इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं इस राइटर के एक और क्लेवर ट्विस्ट दिखाता हूँ, जो कि चार पैनल के साथ ही उसने लॉन्ग रनिंग नैरेटिव से पुल ऑफ किया है। तो हम लोग फिर से बाथरूम में आते हैं। इस बार यहाँ एक लड़की मौजूद होती है जिसे कई सालों से पता रहता है कि वो इस वर्ल्ड में फंसी हुई है, और वो दूसरों को इस बाथरूम से निकलने के इंस्ट्रक्शंस लिख देती है कि यहाँ से जंप करो। तो अगली बार मेन कैरेक्टर जब इस बाथरूम में दोबारा आता है तो वो ये फॉलो करके इस सीन से बाहर निकल जाता है। अब बाद में एक नया कैरेक्टर इसी बाथरूम में आ जाता है। यहाँ अब उसके लिए दो इंस्ट्रक्शंस थे, डोंट लुक और जंप ओवर। वो ऊपर जंप करके निकलने की कोशिश करता है और मॉन्स्टर वहीं मौजूद होता है। तो मॉन्स्टर यहाँ क्लेवर था ही कि लड़की द्वारा एस्केप रूट जो लिखा था वहीं बैठ गया इस बार। तो हम लोगों के पास पिछले चैप्टर्स में जो इन्फॉर्मेशन थी उसमें भी इस आर्टिस्ट ने ट्विस्ट दे दिया। लेकिन ऐसे देखो कि अगर किसी ने बाकी चैप्टर्स नहीं पढ़े और उसे डायरेक्ट ये पढ़ा दो तो उसके दिमाग में ये चलेगा कि यार उस होल में देखने से क्या होता है। तो अगर तुम शुरुआत से पढ़ते आ रहे हो तो तुम इस चैप्टर से अलग तरीके से इंप्रेस्ड होगे, और तुमने पहले यही वाला चैप्टर पढ़ा तो तुम काफ़ी इंट्रीग्ड होगे कि उस वाले होल में क्या होगा। तो दोनों मेथड में तुम्हें नए तरीके का एक्सपीरियंस मिलेगा। तो अब अगर मैं तुम्हें नहीं बेच पाया ये comic तो तुमने ये वीडियो यहाँ तक कैसे देख ली भैया? जिन जिनको पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है। बाकी वीडियो खत्म होती है अब। वीडियो सही लगी तो लाइक वगैरह मार देना, बहुत ज़रूरी सा हो गया है आजकल यूट्यूब में लाइक मारना। और अगर तुम्हें horror मूवीज़ वगैरह की एनालिसिस और ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ों पर वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल में तुम्हें काफ़ी भंडार मिल जाएगा। अगर तुम डिसाइड नहीं कर पा रहे तो मैं तुम्हें अपनी एनालॉग horror वाली वीडियो रिकमेंड करूँगा। वीडियो स्क्रीन पर कहीं होगी, जाके पी लो उसे। भाई को सब्सक्राइब करो, ज़िंदगी में खुश रहो। दोबारा मिलेंगे कभी, तब तक मैं जा रहा सोने। Bye bye.